डियर स्टूडेंट्स, SSC JE का एग्जाम 5, 6 और 7 जून को शेड्यूल है, यानी कि एक महीने बाद आपका एग्जाम SSC JE का खत्म हो जाएगा। क्वेश्चन बच्चों का आ रहा है कि सर इसके बाद क्या करेंगे, क्योंकि बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं कि सर SSC JE में बहुत ज्यादा सीट भी नहीं है। मतलब अगर सिविल की बात करें तो सिविल के लिए अच्छी सीट है, बट बाकी इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल के लिए उतनी खास सीटें हैं नहीं। तो बाकी बच्चे यहाँ पर क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि सर इसके बाद कौन सा एग्जाम हो सकता है कि जिसकी हम तैयारी करें, क्योंकि हम इतने दिन से पढ़ाई कर रहे हैं कि अगर एग्जाम अगर हमारा एग्जाम का फॉर्म ही नहीं आएगा, अगर कोई वैकेंसी नहीं आएगी तो हम पढ़ाई कैसे करेंगे, अपनी पढ़ाई की कंटिन्यूटी हम कैसे मेंटेन करेंगे। सो बेटा आपके लिए घबराने की बात नहीं है। जैसे अगर SSC JE का एग्जाम खत्म होता है मई में, जो ये मई आपका चल रहा है, और जून में जैसे ही आपका SSC JE का एग्जाम खत्म होगा 5, 6 और 7 जून को, उसके बाद उसके एक से डेढ़ महीने बाद आपके लिए बहुत बड़ी वैकेंसी देखने को मिलेगी जेई की, जिसमें हम उम्मीद कर सकते हैं कि जो वैकेंसी होगी वो हजारों में आएगी, यानी कि बहुत ज्यादा वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी। तो SSC JE के बारे में बिल्कुल भी टेंशन ना लें, अभी आपका एग्जाम एक महीने बाद है तो आप पूरा फोकस होकर पढ़ाई पर स्टडी करें, और जैसे ही SSC JE का एग्जाम खत्म होगा आपको जो बड़ी वैकेंसी देखने को मिलेगी, इस साल की सबसे बड़ी वैकेंसी देखने को मिलेगी, वो बेटा मिलेगी आपको रेलवे की तरफ से। तो रेलवे की तरफ से चूंकि पहले ही नोटिफिकेशन आ चुका है, यानी कि शॉर्ट नोटिस आ चुका है कि <coughs> कि जो जेई की वैकेंसी है वो कब आएगी। तो अगर आप देखेंगे रेलवे की वेबसाइट पर तो आपको दिख जाएगा कि उन्होंने साफ साफ बताया है कि जो आरआरबी जेई की वैकेंसी आएगी वो कहीं ना कहीं आपका जुलाई से लेकर सितंबर के बीच में आने वाली है, यानी कि हम उम्मीद कर सकते हैं कि जुलाई और अगस्त के बीच में आपकी वैकेंसी डेफिनेटली आ जाएगी आरआरबी जेई की, ठीक है ना। तो आरआरबी जेई की जब वैकेंसी आएगी तो बहुत बड़ी संख्या में आएगी, चाहे मैकेनिकल हो, चाहे इलेक्ट्रिकल हो, चाहे सिविल हो। मैकेनिकल वालों की वैसे भी बहुत ज्यादा वैकेंसी आती है आरआरबी जेई में, तो आपको बहुत अच्छी सीटें देखने को मिल जाएंगी। तो इस बात से घबराने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है कि कौन सी वैकेंसी आएगी SSC JE के बाद, क्योंकि SSC JE तो अभी खत्म हो जाएगा एक महीने बाद, और इसके बाद आपको लगना है पूरी शिद्दत से, पूरे मेहनत से आपको कोशिश करनी है आरआरबी जेई के एग्जाम के लिए, क्योंकि आरआरबी जेई का जो एग्जाम है वो वो यहाँ पर पांच से छह साल बाद आ रहा है। तो आपको ये चांस बिल्कुल भी मिस नहीं करना है और आपको जमकर तैयारी करनी है। हो सकता है कि अगर आप जमकर मेहनत करें तो आपका सिलेक्शन इसी साल हो जाए और आपको नेक्स्ट ईयर किसी भी वैकेंसी का इंतजार ना करना पड़े। <coughs> सो दोस्तों तैयारी करते रहिए और मन से तैयारी करते रहिए, उम्मीद को मत छोड़िए, अपनी प्रैक्टिस को मत छोड़िए, अपनी मेहनत को मत छोड़िए, अपनी कंटिन्यूटी को मत छोड़िए, लगातार तैयारी करते रहिए। वैकेंसीज आपको एक के बाद एक देखने को मिल ही जाएंगी, चाहे छोटी है चाहे बड़ी है, लेकिन वैकेंसीज तो आ ही रही हैं, ठीक है ना। भले ही कम पोस्ट आती हैं, ज्यादा पोस्ट आती हैं, वो बात बात की बात है, बट वैकेंसीज आपको मिल जाती हैं। एएलपी का भी आया, वो बात अलग है कि सेटिस्फैक्ट्री पोस्ट नहीं आ पाई, टेक्नीशियन का भी आया और अभी आरआरबी जेई का भी आ जाएगा, जिसमें भी आपको अच्छी खासी वैकेंसी देखने को मिल सकती है। तो बेटा <coughs> बहुत सारे बच्चे मुझसे पूछ रहे थे कि सर SSC JE के बाद क्या किया जाए। तो बेटा SSC JE के बाद आपके रास्ते बंद नहीं होने हैं, ऐसा नहीं कि आपके सपने बंद हो जाएंगे, आपके सपने मर जाएंगे। आ, उम्मीद पे जिंदगी कायम है, उम्मीद है तो जीवन है। और SSC JE के बाद भी आपका आरआरबी जेई का एग्जाम बड़ा एग्जाम है, काफी बड़ा एग्जाम है, तो वो भी आएगा और आपको आ, काफी हद तक तसल्ली मिलेगी और आपका सिलेक्शन भी होगा अगर आप जमकर पढ़ाई करेंगे तो, ठीक है। सो बच्चे, अगर आप चाहते हैं कि SSC JE और आरआरबी जेई की तैयारी हम करें, रेगुलरिटी बनाए रखने के लिए आपको बहुत चीजों की जरूरत है। आपको कंटिन्यूअस प्रैक्टिस सेशन चाहिए, आपको थ्योरेटिकल कंसेप्ट चाहिए और आपको गा, एक गाइडेंस भी चाहिए प्रॉपर, आपका डाउट सॉल्विंग सेशन भी आपको चाहिए। सो बेटा, अगर आप चाहते हैं कि जमकर तैयारी करना, तो देखिए <coughs> मेरी क्लास डेली चलती है शाम को इसी चैनल पर, आ, शाम को सात बजे से मेरी डेली क्लास चलती है, तो आप उसमें आ सकते हैं और डेली क्लास को अटेंड कर सकते हैं। बाकी ये जो वीडियो चल रहा है, अगर बेटा आप इसी वीडियो के नीचे जाएंगे तो आपको मेरा टेलीग्राम का चैनल देखिए यहाँ पर मिल जाएगा, राहुल मिश्रा सर टेक्स्ट बुक। आप इसको जरूर ज्वाइन करिए, यहाँ पर आपको सारी क्लास की पीडीएफ नोट्स वगैरह सब कुछ अवेलेबल हो जाएंगे। बाकी अगर आपको बेटा मैकेनिकल की तैयारी अच्छे से करनी है, अगर आप चाहते हैं कि आप SSC JE, आरआरबी जेई कोई भी एग्जाम अच्छे से क्वालिफाई कर लें, कंसेप्ट के साथ, क्वेश्चन के साथ, प्रैक्टिस सेशन के साथ, डाउट सॉल्विंग सेशन के साथ, तो यहां पर आपको सुपर मॉम सेल मिल रहा है। टेक्स्ट बुक की वेबसाइट पर आपको मिल रहा है सुपर मॉम सेल, जिसमें ae je Mechanical का पूरा कोर्स आपको मिल रहा है बम्पर डिस्काउंट पर। यहां पर आपको बेटा करना है पे नाउ, और जैसे आप यहां पर पे नाउ करेंगे, प्लान को चेंज करेंगे, देखिए यहां पर सारे प्लान्स आपको दिख जाएंगे। तो इस समय आपको मिल रहा है 33% की एक्स्ट्रा वैलिडिटी। जो भी कोर्स आप लेते हैं उस पर 33% की वैलिडिटी आपको एक्स्ट्रा मिलेगी। 12 महीने के साथ 4 महीने का मिलेगा, 24 महीने के साथ 8 महीने का मिलेगा, 6 महीने के साथ 2 महीने का आपको मिलेगा। अच्छा, 6 महीने का जो कोर्स है इसमें आपको दो ऑप्शन मिलेंगे। एक में आपको पीवाईपी बुक मिल जाएगी, एमसीक्यू की क्वेश्चन बुक मिल जाएगी, जिसमें आपको 3000 से ऊपर क्वेश्चन मिल जाएंगे, जिसमें आपको पिछले एग्जाम के सारे जो भी, जैसे आप SSC JE आरआरबी जेई की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लास्ट ईयर के पेपर भी आपको बहुत सारे मिल जाएंगे और उसी बेस पे आपको क्वेश्चन बहुत सारे मिल जाएंगे, जिससे आपकी प्रैक्टिस बहुत अच्छी हो जाएगी। तो ये बेटा आपको 3576 में दिख रहा है एंड विदाउट बुक अगर आप लेंगे तो आपको 3464 में दिख रहा है, ठीक है ना। बट यहां पर आपको और डिस्काउंट मिल जाएगा अगर आप यहां पर एक कूपन अप्लाई करते हैं आर मिश्रा। तो यहां पर जैसे आप कूपन अप्लाई करेंगे R M I S H R A, देखिए आपको ये जो डिस्काउंट है ये काफी ज्यादा मिल जाएगा। और यहां पर आपको ये पूरा कोर्स देखिए 3320 मिल जाएगा, ये 3216 मिल जाएगा। और ये अगर 3 महीने का आप लेते हैं एक्स्ट्रा 1 मंथ आपको मिल जाएगा, तो ये 2436 में आपको मिल जाएगा। इसमें आप सारे ae je exam को कवर कर सकते हैं, चाहे वो स्टेट जेई हो, चाहे सेंट्रल जेई हो, चाहे स्टेट एई हो, चाहे सेंट्रल का ही जो भी एग्जाम है आप उसको कवर कर सकते हैं। और प्रॉपर गाइडेंस के साथ, प्रॉपर थ्योरेटिकल कंसेप्ट के साथ, क्वेश्चन के साथ आप कवर कर सकते हैं। तो घबराने की जरूरत नहीं है। SSC JE is not the, definitely it is not the end. इसके बाद और भी बहुत सारी वैकेंसी आने वाली है। बड़ी वैकेंसी रेलवे की है जिसका हम सभी को इंतजार है। जुलाई अगस्त में आपको वैकेंसी देखने को डेफिनेटली मिल जाएगी और काफी नंबर्स में आएगी। तो तैयारी को मत छोड़िए, उम्मीद को मत छोड़िए। उम, आ, मैं फिर से कह रहा हूं कि उम्मीद है तो जीवन है, उम्मीद है तो जिंदगी है, बस उम्मीदों पर ही जीवन कायम है। तो आप अच्छे से तैयारी करते रहिए और डेफिनेटली आपको सक्सेस जरूर मिलेगी। बस इसके लिए लगन की जरूरत है, इसके लिए मेहनत की जरूरत है, ठीक है। थैंक यू सो मच. इस वीडियो को शेयर करिएगा, नए बच्चे हैं तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करके जाइएगा और मेरा टेलीग्राम जरूर फॉलो करिएगा अगर आपको कोई और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो। Thank you so much, good day, take care and bye bye.